हेलो, नमस्ते, राम राम दोस्तों। आज का वीडियो बहुत ही खास है, इसलिए वीडियो पूरा सुनिएगा, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत ही हानिकारक होता है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ दिवाली से जुड़ी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। दिवाली के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। दिवाली के खास मौके पर माँ लक्ष्मी और गणेश जी की विधिवत पूजा करने के साथ कुछ नियमों का पालन करना बेहद ज़रूरी माना जाता है। रोशनी का पर्व दिवाली देश भर में धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा में किसी भी प्रकार की कमी न रह जाए। शास्त्रों के अनुसार दिवाली के खास मौके पर कुछ नियमों का पालन करना बेहद ज़रूरी है। तो अब मैं आपको बताती हूँ दिवाली के मौके पर क्या करें और क्या ना करें, जिससे माँ लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती रहे। तो अब जानिए दिवाली पर क्या करना चाहिए। दिवाली के दिन रंगोली बनाना बहुत शुभ माना जाता है, इसलिए घर के प्रवेश द्वार के दोनों ओर आटा या फिर विभिन्न रंगों का इस्तेमाल करके रंगोली बना सकते हैं। इससे माँ लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं। दिवाली के दिन तोरण लगाना काफ़ी शुभ माना जाता है, इसलिए आम के पत्ते, फूल आदि का इस्तेमाल करके तोरण बना लें और इसे घर के प्रवेश द्वार पर टांग दें। माना जाता है ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह तेजी से बढ़ जाता है। इसके साथ ही सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। दिवाली के खास मौके पर घर और ऑफिस को अच्छी तरह से सजाना चाहिए, इससे शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दिवाली के दिन झाड़ू का पूजन करना शुभ माना जाता है, इसलिए इस दिन नई झाड़ू की पूजा करने के साथ सफ़ेद रंग का धागा अवश्य बांधें। दिवाली पर प्रवेश द्वार के दोनों ओर दीपक जलाकर ज़रूर रखें, इससे माँ लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं। अब मैं आपको बताती हूँ दिवाली के दिन क्या नहीं करना चाहिए। दिवाली के दिन शराब का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इससे माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं। दिवाली के दिन घर का वातावरण शांत रहने दें, ऐसे में किसी भी प्रकार का वाद विवाद करने से बचें। आमतौर पर संध्या वेला में सोना नहीं चाहिए, इसलिए दिवाली के दिन भी शाम के समय बिल्कुल भी ना सोएं। ऐसा करने से घर से दरिद्रता नहीं जाती है। किसी भी स्त्री का बिल्कुल भी अपमान नहीं करना चाहिए, इससे अशुभ फलों की प्राप्ति होती है। घर के हर एक कोने में दीपक अवश्य जलाएं। कुएं, हैंडपंप, टंकी, रसोई घर, घर के हर कोने-कोने में, हर वॉशरूम में आज आपको दीपक ज़रूर लगाना चाहिए। दिवाली की शाम झाड़ू बिल्कुल भी ना लगाएं, इससे माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं। दिवाली के खास मौके पर किसी को भी लेदर, धारदार चीज़ें या फिर पटाखे ना दें, इससे रिश्तों में खटास बढ़ती है।
दिवाली के दिन ना आप किसी को पैसे दें और ना किसी से उधार लें, इससे लक्ष्मी माता रुष्ट हो जाती हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही। आप इन नियमों का पालन कीजिए। आपको दिवाली की बेहद शुभकामनाएं। धन्यवाद।